हेलो दोस्तों, आज के हम इस वीडियो में आप लोग के लिए देखिए कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न लाए हैं। आप आगामी जो भी exam देंगे और इससे पहले दिए भी होंगे तो ये प्रश्न आपको बहुत परेशान करते हैं। तो इनके मैं ट्रिक बताऊंगा कि इन प्रश्नों को exam में जब पूछा जाता है तो कैसे कम समय में इन प्रश्नों को अटेम्प्ट करते हैं। तो चलिए आसानी से बताएंगे बिना आप लोगों के एक्स वाई माने कैसे सेकेंडों में हल करना है। देखिए, एक घड़ी को चौंसठ रुपये में बेचने पर बीस परसेंट की हानि होती है तो उसे सौ रुपये में बेचने पर कितने प्रतिशत लाभ होगा। देखिए, कभी भी इस टाइप के जब प्रश्न पूछा जाता है कि देखिए मतलब दो मान दिए रहते हैं, दो रुपये, एक यहाँ दिया गया एक यहाँ दिया गया, लेकिन इससे हमें कुछ नहीं पता कर सकते जब तक यहाँ वाला मान नहीं निकालते। कैसे? देखिए बीस परसेंट की हानि हो रही, पहले कोई वह सौ में थी, उसके बीस परसेंट की हानि हुई तो अस्सी, तो हम दुकान से इस सामान को ख़रीद के लाए कितने में थे? तो देखिए हमको क्या करना, पहले वाला मूल्य पता करना है। तो पहले वाला मूल्य पता करने के लिए पहले वाला मान को ऊपर रखते हैं, ठीक है, और बाद वाले मान को नीचे रखते हैं। जीरो से जीरो कट जाएगा, आठ अठाई चौंसठ आ जाएगा, आपका कितना आ गया, ये अस्सी आ गया। ये हमारा क्या था, ये दुकान का मूल्य था जो क्रय किए थे, मतलब अस्सी में हम इसको लेके आए थे और बेचे कितने, सौ में, ठीक है। ये निकालना बहुत ज़रूरी है। अब देखिए जब हम अस्सी में लाए थे सौ में बेचे तो देखिए कितने परसेंट का लाभ हुआ, यहाँ पर कितने का लाभ हुआ, अस्सी में लाए थे सौ में बेचे तो हमें कितने का हुआ, बीस का, ठीक है, कितने का हुआ, बीस का लाभ हुआ। यहाँ पे कितने का लाभ हुआ, बीस का लाभ हुआ आपको, क्योंकि आप अस्सी में लाए सौ में बेचे तो बीस का लाभ हुआ। और कितने पे आपका अस्सी पे देखेंगे, क्योंकि अस्सी में हम लेकर आए थे क्रय मूल्य, और सौ करेंगे, ठीक है, काटेंगे बीस चौक अस्सी, चार से काटेंगे पच्चीस चौका सौ, तो आपका पच्चीस परसेंट आपका ऑप्शन नंबर ए सही है। इसमें एक ही तरीका है, जब भी इस टाइप के प्रश्न पूछा जाए, देखिए बीस परसेंट की हानि पे हम बीस करेंगे तो अस्सी हो जाएगा। तो पहले पता करते हैं इसका स्टार्टिंग का मूल्य क्या था, तो पहले वाली रुपए को लेते हैं, ठीक है। उसके बाद पहले वाली वैल्यू पता करने के लिए पहले वाले मान को ऊपर सौ को, और बटे में क्या करेंगे अस्सी। जब इनको हम काट देंगे पूरा तो हमारा कितना आ जाएगा, अस्सी आ जाएगा, ठीक है, अस्सी आ गया। अभी हमारा क्या आ गया, सी पी क्रय मूल्य, और बेचे कितने में, सौ रुपये में, तो इनके बीच कितने का अंतर आया, बीस का। और नीचे हमेशा क्या रहता है, क्रय मूल्य, और गुणे में क्या करेंगे, सौ करेंगे। इसको काटेंगे बीस चौक अस्सी और पच्चीस चौका सौ, पच्चीस परसेंट का इसको लाभ हुआ, जो कि आपका ऑप्शन नंबर ए सही है। कभी भी इस टाइप के जब भी प्रश्न देगा तो दो दो मूल्य देगा, एक यहाँ रुपया दे देगा एक यहाँ। तो पहले हम इसके मान को पता करते हैं स्टार्टिंग में मान क्या रहता है। आप इसको आसानी से हल कर सकते हैं क्योंकि ये प्रश्न बहुत परेशान करता है। देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड है, यह भी प्रश्न बहुत परेशान करता है, लेकिन देखिए इसकी एक ट्रिक बताऊंगा कि आप लोगों को कैसे हल करना है। पढ़िए ध्यान से, आप मात्र एक सेकंड में इसको exam में हल करेंगे। देखिए एक रुपये में बारह टाफ़ी बेचने पर किसी दुकानदार को बीस परसेंट हानि होती है। बीस परसेंट लाभ कमाने के लिए एक रुपये में कितनी टाफ़ी बेचनी होगी? अब देखिए सबसे बड़ी बात आप यहाँ करिए, देखिए बीस परसेंट की हानि तो पहले सौ पे क्या करेंगे, बीस परसेंट की हानि कितना हो जाएगा अस्सी, यहाँ पे कितना हो जाएगा अस्सी, ठीक है। उसके बाद देखिए बीस परसेंट का लाभ, सौ में बीस परसेंट का लाभ कितना हो जाएगा एक सौ बीस, ठीक। अब यहाँ क्या लिखेंगे बारह, अब गुणे। अब यहाँ पे आप लोग एक चीज़ कन्फ्यूजन में रहेंगे कि अस्सी को ऊपर रखें कि एक सौ बीस को ऊपर रखें, तो रखना क्या है, जब भी हमें टाफियाँ निकालनी पड़े, कितनी टाफियाँ बेची, तो हमेशा हमको कम मान लाना है, ठीक है। जब भी टाफी पूछेगा कितनी टाफी आई तो हमेशा कम मान लाएंगे, तो कम मान लाने के लिए कम वाली वैल्यू को ऊपर रखते हैं और ज़्यादा वाली वैल्यू को नीचे रखते हैं, ठीक है। ऐसा क्यों कि अगर यहाँ पूछता कि रुपये पूछता तो हम रुपया क्या करते, अधिक लाते। कभी भी दो कंडीशन में सवाल पूछता, एक रुपये वाले एक टाफी वाले। अगर पूछेगा रुपया तो हम बड़ी वाली वैल्यू को ऊपर रखेंगे, और पूछेगा कितने टाफी तो हम हमेशा छोटी वाली वैल्यू को ऊपर रखेंगे। देखिए बारह से बारह काट देंगे, जीरो से जीरो कट जाएगा, कितना बचेगा आठ, मतलब कितनी टाफी, आठ टाफियाँ बेचिंग होंगी, ठीक है। आप देखिए समझिएगा, जैसे हमने यहाँ पे क्या किया, बीस परसेंट की हानि पे तो कितना हो गया अस्सी हो गया, बीस परसेंट के लाभ पे कितना हो गया एक सौ बीस हो गया। अब यहाँ पे हमने बारह लिखा, ठीक है। अगर यहाँ पे रुपया बोला जाता, ठीक है, रुपया बोला जाता, रुपया निकालना होता तो हम एक सौ बीस को ऊपर रखते, ठीक है, अस्सी को नीचे रखते। लेकिन यहाँ पे हमसे पूछा क्या गया है, ये अस्सी है, यहाँ पे हमसे टाफी पूछा गया है, तो टाफी जब भी पूछा जाएगा रुपया हमेशा ज़्यादा लाना, ये बात मान के चलिए। और कोई भी पूछे टाफी, कोई वस्तु पूछे तो हम क्या करेंगे, कम वाली वैल्यू को ऊपर रखेंगे। जीरो से जीरो, बारह से बारह कर दीजिए, आपका आठ आंसर आ जाएगा, जो कि आपका ऑप्शन नंबर बी सही है। इसमें बहुत सारे लोग एक्स मानते हैं, वाई मानते हैं, लेकिन जो तरीका बता रहा हूँ उसको समझिए, क्योंकि exam में आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल होता है। देखिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है हमारे सेशन का, एक व्यापारी पाँच रुपये में छः की दर से एक वस्तु खरीद कर छः रुपये में पाँच की दर से बेचता है, उसका लाभ परसेंट बताएं। देखिए हम जितने भी प्रश्न कराएंगे, आप अगर exam में कोई दिए होंगे जिनको एक्सपीरियंस होगा और जो देने वाले उनको पता चलेगा कि ये प्रश्न आपको कितने परेशान करते हैं, तो आप इनको समझिए आसानी से, ठीक है। अब देखिए आप ऐसे लिखिए पाँच रुपये में छः की दर से, ठीक है। उसके बाद क्या बोला गया, छः रुपये में पाँच की दर से। ये प्रश्न बहुत पूछा जाता है। तो इसमें हम हमेशा करते क्या हैं, देखिए तिर्यक गुणा करते हैं, इधर और इधर, ठीक है, इधर और इधर करते हैं। देखिए पचहम पच्चीस यहाँ हो गया, ठीक है, और इसे गुणा करेंगे छः चौक छत्तीस हो गया। अब इनके बीच कितने का अंतर आया, ग्यारह का, ठीक है। और हमारा ये क्रय मूल्य स्टार्टिंग का होता है पच्चीस, और क्या करते हैं हंड्रेड, ठीक है। तो पच्चीस चौका सौ, ग्यारह चौक चौवालीस, तो चौवालीस परसेंट का लाभ होगा, जो कि आपका ऑप्शन नंबर ए सही है। देखिए मैंने तीन टाइप के प्रश्न कराए आपको, कितने थ्री टाइप के प्रश्न कराए। अगर ये प्रश्न आपको अच्छे लगे हों तो आप लोग एक लाइक करिएगा, क्योंकि यहाँ से तीन नंबर आपके पक्के हो गए। क्योंकि हमेशा मैं ऐसे यूनिक प्रश्नों को लाता हूँ जो exam में बहुत परेशान करते हैं, आप लोग बहुत प्रॉब्लम होती है।
और ये रहा होमवर्क का प्रश्न, आप लोग कमेंट में इसका आंसर ज़रूर कर दीजिएगा। आप लोग क्लास अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको शेयर करिएगा। और आप लोग के लिए और किस टॉपिक पे वीडियो लेके आऊँ आप लोग के लिए, ताकि आप लोग और भी हेल्पफुल हो, आप लोग के लिए exam में बहुत ही फ़ायदा हो। उम्मीद करता हूँ आज के इन तीनों प्रश्नों से आप लोग बहुत ही अच्छी ट्रिक के साथ समझे होंगे। चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे इसी तरह के और महत्वपूर्ण क्लास के साथ आप लोगों को। तब तक के लिए दोस्तों आप, आप लोगों का धन्यवाद। जय हिंद।